दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि अगर आप किसी को उधार पैसा देते हैं तो फिर एग्रीमेंट अगर आप बनवाते हैं तो फिर एग्रीमेंट आखिर कैसे ड्राफ्ट करवाना चाहिए, आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों, इसे जानने के लिए आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोग के लिए अपलोड करूँ तो फिर आप लोग को उस वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। सबसे पहली बात, अगर आप किसी को उधार पैसा दें तो ऐसे ही मौखिक नहीं दें, यानी कि कैश में नहीं दे दें। आप यहाँ पर जब भी पैसा दें तो आप ऑनलाइन तरीके से दें और एक एग्रीमेंट आप जरूर ड्राफ्ट करवाएं ताकि यहाँ पर प्रूफ रहे और आप एक सिक्योरिटी के तौर पर उसे चेक भी ले लें। तो अगर आप कुछ बातों का ध्यान रखते हुए पैसा किसी को देंगे और अगर कल को उसकी नीयत बदल जाएगी, वह इग्नोर आपको करने लगेगा, तो फिर आप आसानी से अपने पैसे का रिकवरी कर सकते हैं, क्योंकि कोई भी कानून से बड़ा नहीं हो सकता है। लेकिन कानून आपका साथ तभी देगा जब आपने पूरे कानूनी तरीके से किसी को आप पैसा देते हैं, तभी आपका कानून यहाँ पर साथ देगा। तो सबसे पहले आप यह बात ध्यान रखें कि आपके राज्य में जितने रुपए के स्टाम्प पेपर पर एग्रीमेंट बनवाने का नियम है, आपको उतने रुपए के स्टाम्प पेपर पर ही एग्रीमेंट बनवाना चाहिए। कई लोग पैसा बचाने के चक्कर में जितना उनके स्टेट में नियम होता है उसको अनदेखा करके अपना नियम बनाते हैं, जो कि गलत है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मैं बिहार राज्य की बात करूं तो यहाँ पर एक हज़ार रुपये के स्टाम्प पेपर पर एग्रीमेंट बनाने का नियम है, लेकिन कई चालाक लोग सौ रुपये के स्टाम्प पेपर पर एग्रीमेंट बनवा लेते हैं, जो कि कहीं से सही नहीं है। और जब कल को उनका मामला फंसता है तब उन्हें समझ में आता है। तो आप किसी को उधार पैसा देते हैं और उसका अगर आप एग्रीमेंट बनवाते हैं तो आपको एक हज़ार रुपये के स्टाम्प पेपर पर एग्रीमेंट बनवाना चाहिए। लेकिन अगर आप बिहार राज्य से नहीं है तो आप अपने वकील से पता करें कि आपके राज्य में कितने रुपए के स्टाम्प पेपर पर एग्रीमेंट बनवाने का नियम है। आपके राज्य में जितने रुपए के स्टाम्प पेपर पर एग्रीमेंट बनता है आप उतने रुपए के स्टाम्प पेपर पर ही एग्रीमेंट बनवाएं। उसके बाद एग्रीमेंट में आखिर क्या मेंशन होता है, इसमें दोनों पार्टी का नाम, उनके पिताजी का नाम, उनका एड्रेस, उनका मोबाइल नंबर, यह चीज़ मेंशन होता है। फिर किस डेट को आपने पैसा दिया, कितना पैसा दिया, किस मोड से पैसा दिया, क्यों पैसा दिया, कब वह लौटाएगा, और अगर वह नहीं लौटाएगा तो आप उसे चेक जरूर लें ताकि आप उस चेक को बाउंस करवा कर उसके ऊपर क्रिमिनल केस, जो कि चेक बाउंस का जो केस होता है वह क्रिमिनल केस के श्रेणी में आता है, तो आप उसके ऊपर क्रिमिनल केस दर्ज करवा सकते हैं। चेक का जो केस होता है उसमें अगर कोई पैसा नहीं लौटाता है तो चेक का जितना अमाउंट है उसका दोगुना उसे अमाउंट देना पड़ सकता है और साथ ही साथ उसे दो वर्ष तक की जेल भी हो सकती है। तो आप किसी को उधार पैसा दें, आप उसकी मीठी मीठी बातों में नहीं आए, आप उसे चेक जरूर लें और एग्रीमेंट में आप उस चेक का भी जिक्र करें कि अगर वह पैसा जो तय सीमा है उसमें नहीं लौटाता है तो जो भी पैसा दिया है, जो भी लेंडर है, उसके पास पूरा फुल्ली राइट्स है कि वह चेक को क्लियरिंग करा सकता है। तो आप सारा चीज़ का यहाँ पर जिक्र करें और किसी दो न्यूट्रल विटनेस का आप सिग्नेचर उस पर करवाएं और ये नहीं कि केवल नाम लिखवा दें, बल्कि उनका पिताजी का नाम, उनका एड्रेस, मोबाइल नंबर, सारा चीज़ उनका भी मेंशन करवाएं।
क्योंकि कल को अगर मैटर फंसता है तो विटनेस भी आधार बनता है। और आपको कोशिश करना चाहिए कि आप विटनेस का भी आधार पेन या फिर कोई भी आईडी कार्ड ले लें और उनसे सेल्फ अटेस्ट करा के एग्रीमेंट में लगवा लें, ताकि एग्रीमेंट पूरा प्रॉपर हो जाए और जो पैसा दे रहा है उसका भी आप आई कार्ड ले लें। तो दोस्तों, अगर आप किसी को उधार पैसा देते हैं, आपको एग्रीमेंट बनाना है तो आपको किसी वकील से ज़रूर बात करना चाहिए, उनसे राय मशवरा लेकर ही आपको कोई एग्रीमेंट बनवाना चाहिए। अब यहाँ पर एक और सवाल उठता है कि एग्रीमेंट बनाने के बाद क्या उसे नोटराइज कराना होगा? जी हाँ, आप उस एग्रीमेंट को नोटराइज ज़रूर करवा लें। और अगर नोटराइज नहीं करवाते हैं, आप चाहते हैं कि पूरा पक्का एग्रीमेंट बन जाए, तो आपको अपने रजिस्ट्री ऑफिस में उसे रजिस्टर करा लेना चाहिए। क्योंकि जब आप रजिस्ट्री ऑफिस में रजिस्टर करा लेते हैं तो वहाँ पर जो रजिस्ट्रार होते हैं उनके समक्ष दोनों पार्टी का गवाही होता है, विटनेस का गवाही होता है। तो कई बार ऐसे एग्रीमेंट बनता है तो जो पैसा लेता है वह मुकर जाता है, लेकिन जब आप उसे रजिस्टर करा लेंगे, जो सरकारी जो अधिकारी होंगे वह खुद गवाही लेंगे, तो उसको कोई नकार नहीं सकता है। तो मेरा तो यही सलाह है कि अगर ज़्यादा अमाउंट है, कम अमाउंट है तो चलेगा, आप चेक बाउंस कराकर भी आप केस फाइल कर सकते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा अमाउंट है तो आप उसे रजिस्ट्री करा लें ताकि आपका जो पक्ष है वह मजबूत हो जाए। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और अगर आप मुझसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई भी सवाल है तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर यूजर नेम है pritesh1584, आप हमें फॉलो करें, मैसेज करें। और अगर फोन से बात करना है तो फिर इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट बुक कर लें। तो दोस्तों, हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।